हेलो दोस्तों नमस्ते। तो आज का हम लोग का वीडियो होने वाला है ये santiniketan Bolpur। और santiniketan Bolpur में बहुत सारे टूरिस्ट प्लेस हैं जिसे घूमने लायक देखने लायक जगह। और पहला जो स्थान आता है ये कर्ण काली मंदिर, जो यहाँ का बहुत ही फेमस एक मंदिर है और ये इक्यावन विद्यापीठों में से है गिना जाता है ये एक मंदिर, जहाँ पर माँ सती का कमर के नीचे का अंग गिरा था। और दूसरा जो स्थान आता है ये है म्यूजियम, जहाँ पे Ravindra Nath Tagore जी का उससे जुड़े हुए सामान रखे हुए हैं इसके अंदर, जिससे Ravindra Nath Tagore जी को और करीब से जानने का मौका मिलता है इस म्यूजियम के अंदर जाने पर। और इस म्यूजियम के अंदर वो सामान है वो जिसे वो Ravindra Nath Tagore जी घूमते थे या फिर यू, यूज़ करते थे पर्सनली, ये सब सामान रखा हुआ है इस म्यूजियम के अंदर। और santiniketan Bolpur के बारे में आगे और जानने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और आगे भी शेयर करें ताकि इस तरह के वीडियो लाते रहें। तो चलिए आगे फिर देखते हैं santiniketan। और तीसरा ये स्थान आता है, ये एक Deer Park है जो यहाँ का बहुत ही फेमस है। और इसका टिकट प्राइस के बारे में तो बात करें तो करीब सौ रुपया पर हेड है। और यहाँ पे बहुत करीब से हिरन देखने को मिलता है, जो एक रोमांचक अनुभव होता है जो करीब से देखने पर हिरन सबको। और चौथा ये स्थान है Srijani shilpgram, जो एक सुंदर सा पार्क है। और इस पार्क में घुसने के लिए बीस रुपया इसका टिकट प्राइस है। और ये यहाँ का Bolpur Santiniketan बहुत ही खूबसूरत सा एक पार्क है जहाँ पे आप शॉपिंग कर सकते हैं, या फिर इस पार्क में जाने पर पता चलता है कि हम कहीं बाहर आए हुए हैं, जैसे हिल स्टेशन पर, उस तरह से ये स्ट्रक्चर बना हुआ है ये शिल्पग्राम में। और शॉपिंग करने के लिए बहुत अच्छे अच्छे सामान हैं, विशेष करके गर्ल्स के लिए। और इसी पार्क में आदिवासी का डांस भी देखने को मिलता है, जो बहुत ही अच्छा एक अनुभव होता है। आप इसके साथ डांस कर सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ का जो लोग ट्राइबल लोग हैं। और Bolpur Santiniketan जो फेमस है वो एक तो Ravindra Nath Tagore जी, और दूसरा जो हाथ से बना हुआ सामान जो यहाँ पे बहुत ही खूबसूरत सा बनाया जाता है और Ravindra Nath Tagore जी के ज़माना से ही चला आ रहा है या उससे पहले से ही, और लोग इसी को देखने यहाँ आते हैं। और पांचवा जो जगह है ये है सुरुल राजबाड़ी, जो बहुत खूबसूरत सा एक महल है, जो पहले पुराना ज़माना का जो ज़मींदार हुआ करते थे, ये उसी का महल है जो अभी टूरिस्ट के लिए खोला गया है। और ये सुरुल राजबाड़ी इसलिए भी फेमस है क्योंकि यहाँ पे बंगाली फिल्म की शूटिंग या फिर सीरियल्स की शूटिंग होती है, इसलिए भी लोग इसको काफ़ी जानते हैं, इसलिए भी ये आते हैं। यहाँ पे आना निःशुल्क है। और छठा जो जगह है ये है अमर कोटिल, एक कॉम्प्लेक्स है, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स, जहाँ पे आप शॉपिंग कर सकते हैं बहुत सारे चीज़ जो एक यूनिक आइटम।
चौंतीस फुट बुद्ध मंदिर।
और सातवां ये जगह है ये है एक बुद्धा पार्क है, जहाँ पे पैंतीस से छत्तीस फुट का एक बुद्धा बना हुआ है, इसी के लिए फेमस है।
चौंतीस फुट बुद्ध मंदिर।
और ये एक आश्रम टाइप इसको बोल सकते हैं।
और आठवां जो जगह है ये है नेचर पार्क, जो प्रकृति ने जिसको बनाया है, इसी के बारे में ये पार्क है जहाँ पे देखने को मिलता है करीब से नेचर का। और Bolpur Santiniketan का बहुत ही फेमस और हर कोई विजिट करने वाला एक जगह है जो है सोनारजोड़ी हाट। ये आप विजिट नहीं करते हैं Bolpur Santiniketan आके, ये तो आपका जो ट्रिप है ये अधूरा माना जाता है। यहाँ पे हाथ से बना हुआ या फिर बहुत सारे ऐसे आइटम है जिसको आप खरीद खरीद के ले जा सकते हैं अपने घर के लिए। और यहाँ जो सामान मिलता है यार कहीं नहीं मिलेगा आपको, इसलिए भी लोग इसलिए शॉपिंग करते हैं, यहाँ पे आते हैं बहुत ही खुशी से। और Bolpur Santiniketan के बारे में बात करें तो ये है Ravindra Nath Tagore जी का घर, जो एक कवि थे और लेखक थे। और Ravindra Nath Tagore जी वो थे जिसने हमारे देश के लिए पहला नोबेल पुरस्कार जीता और उस इसी ने हमारा राष्ट्रगान को भी निर्मित किया है। इसलिए भी लोग Ravindra Nath Tagore जी को जानते हैं और करीब से जानना चाहते हैं। और इसको आप भी जानना चाहते हैं तो आपको Santiniketan बोलपुर आना होगा, जो उसको और करीब से जान सकते हैं, उसके गांव को, समाज को और उसके जीवनी को भी। और Bolpur Santiniketan आने के लिए आप ट्रेन से आ सकते हैं, जो बोलपुर एक स्टेशन है और ये कोलकाता से करीब 100 से 150 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। और यहाँ पे लोकल विजिट करने के लिए आपको ऑटो, टोटो ये हर तरह की वो सुविधा मिल जाएगी, जो आप हर जगह ये टूरिस्ट प्लेस है इसको आप आसानी से विजिट कर सकते हैं। और रहने के लिए सस्ता होटल्स भी मिल जाते हैं। और अंतिम में ये आता है सालबोनी जंगल, जो साल के पेड़ों से एक खूबसूरत सा एक जंगल है। ये बहुत ही साफ़ सुथरा है और घूमने में बहुत अच्छा लगता है, शांत एक वातावरण है।